नीमत में शनी अमावस्या के बीच जीले भर में शनी मंदिर पर पूजा अर्चना की गई इस दोन महावस्या के साथ महाप्रसादी वित्रन का भी कारिपन मायूत किया गया तो देर शाम महारती के बाद प्रसादी वित्रण किया गया इस बार शनिवार को साल का पहला सुर्य ग्रहन और शनी अमावस्या का योग भी बना है शनिवार को पढ़ने वाली अमावस्या को शनी अमावस्या या शनी चरी अमावस्या भी कहा जाता है जोतिश के द्रश्टि कोण से सुद्य ग्रहन पर शनी अमावस्या का एक ही दिन पढ़ना बेहर्च शुब माना जा रहा है यह संयोग इस बार कई साल बाद बना है इस संयोग का सभी 12 राशियों पर परभाव पढ़ेगा हिंदू पंचांग के अनुसार वे शाक मा की अमावस्या तिथी 30 अपरेल शनिवार के दिन अमावस्या पढ़ने के कारण इसे शनी अमावस्या या शनीश्वरी अमावस्या कहते हैं जोतिशी द्रश्टि से इस अमावस्या का बहुत महत्व होता है ये दिन शनी देव की पूजा अर्चना कर उनकी किरपा पाने के लिए श्रेष्ट है नव ग्रोहों में शनी को नियाय धीपटी माना गया है वे मनुश्यों को उनके कर्मनुसार फल परदान करते हैं जोतिश में शनी की द्रश्टी एवं चाल बहुत ही महतुपून इस्थान रखती है इनकी द्रश्टी अनिष्टिकारक मानी गई है और शनी की चाल बहुत धीमी है ये एक राशी से दूसरी राशी में जाने में लगभग धाई वर्ष का समय लेते हैं इसके बारे में हमारे ग्रेंथों में इन कथाओं का भी वर्णन है